नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ brightcom group के बारे में। brightcom group में बहुत सारे लोग इसमें लगभग छः से साढ़े छः लाख रिटेल निवेशक फंसे हुए हैं। सबका पैसा इसमें फंसा हुआ है। आठ रुपया अंठानवे पैसे पे स्टॉक ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्लोजिंग निकाल कर दिया है। मंडे के दिन आगे की क्या स्ट्रेटजी इसमें बन रहे हैं और इसमें कब ट्रेडिंग फिर से शुरू होगा, सब कुछ इसमें समझने का प्रयास करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कशन कर लेते हैं। Suspended due to panel reason, इसका शेयर सस्पेंड कर दिया गया है। bcg का शेयर सस्पेंड कर दिया गया है क्योंकि कंपनी ने quarter two and quarter three के रिजल्ट डिस्क्लोज नहीं किए, जिसके वजह से इसके ट्रेडिंग को क्लोज कर दिया गया है, बैंड कर दिया गया है। और इसका ट्रेडिंग कब से कब बंद हो रहा है? तेरह जून ट्रेडिंग हुआ था, चौदह जून से ट्रेडिंग बंद है और एक दिन मंडे को ट्रेडिंग अभी हुआ है और फिर नेक्स्ट मंडे यानी कि आठ जुलाई, आठ जुलाई को इसमें अब नया फिर से ट्रेडिंग देखने को मिलेगा। तो इसमें क्या ट्रेडिंग होगा या फिर से एलसी ही लगेगा? आप देख सकते हो लास्ट में, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ओपनिंग प्राइस 8.98, हाई प्राइस 8.98, लो प्राइस 8.98। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ट्रेडिंग देखिए ओपन तो हो जाता है, बाय साइड से ऑर्डर सेल साइड से ऑर्डर थोड़ा बहुत तो लग ही जाता है, लेकिन उसमें ट्रेडिंग नहीं होता है। क्यों? क्योंकि एलसी में रहता है। आठ रुपया अंठानवे पैसा, आठ रुपया अंठानवे पैसा, आठ रुपया अंठानवे पैसा, सेम प्राइस पे ओपनिंग, सेम प्राइस पे हाई प्राइस, सेम प्राइस पे क्लोजिंग प्राइस। तो इसलिए आप समझ सकते हैं कि ट्रेडिंग ओपन होने के बावजूद इसमें ट्रेडिंग नहीं हो पाता है। और इसके पीछे का बड़ी वजह है सेलर्स। सेलर्स बहुत ही ज़्यादा स्टॉक में एक्टिव रहते हैं। जैसे ही ओपन होगा हर किसी को शेयर को सेल करना है, क्योंकि स्टॉक में बहुत ज़्यादा रिटेल निवेशक फंसे हुए हैं। तो हर कोई यही चाहता है कि चलो मेरा शेयर सेल हो जाएगा तो हम यहाँ से निकल जाएंगे। इस वजह से सेल साइड से ऑर्डर बहुत ही ज़्यादा लग जाता है, करोड़ों के क्वांटिटी यहाँ पे लग जाते हैं, जिसके वजह से शेयर में एलसी देखने को मिल जाता है। तो अपना शेयर को सेल करने का कोई यहाँ पे दूसरा भी उपाय है नहीं, क्योंकि ट्रेडिंग भी बंद है और ऊपर से बहुत सारे निवेशक के ट्रेडिंग शेयर तो दिख ही नहीं रहे होंगे ब्रोकर्स के कारण। तो ब्लैकलिस्ट है, जेड सीरीज में है, जेड ग्रुप में स्टॉक को डाल दिया गया, इस वजह से स्टॉक आपके दिखते नहीं होंगे। तो सेल साइड से ऑर्डर बहुत ज़्यादा फिर से लगने का चांस है। अब कुछ अपडेट भी आए थे कंपनी की तरफ से, लेकिन उस अपडेट का कुछ खास इसके ऊपर इम्पैक्ट नहीं पड़ा है। यहाँ पे देखिए पंद्रह तारीख को जब ट्रेडिंग बंद हुआ था तो कंपनी ने अपडेट निकाल कर दिया था इकतीस जुलाई 2024 तक में कंपनी रिजल्ट निकाल कर दे सकती है। We are confident that we will be able to complete this task by thirty first July twenty four, quarter one and quarter two, यही कंपनी को रिजल्ट निकाल कर देने हैं। अब देखिए क्वार्टर वन क्वार्टर टू तो 2023-24 का ही है और अब 2024-25 स्टार्ट हो चुके हैं। तो 2024-25 का जून भी यहाँ पे खत्म हो चुका है, यानी कि क्वार्टर वन।
और quarter two, quarter three and quarter four इधर भी है दो हज़ार तेईस चौबीस का। फिर चौबीस पच्चीस का क्वार्टर वन भी खत्म हो चुका है, यानी कि कंपनी के चार क्वार्टर के रिज़ल्ट पेश करने हैं और अभी दो क्वार्टर का रिज़ल्ट आ जाए, यही यहाँ पे इसके लिए बहुत ही बड़ा पॉइंट होगा। इसके वजह से स्टॉक में पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो यही सब अपडेट है जिसका इंतज़ार किया जा रहा है और जब तक ये सब अपडेट क्लियर नहीं हो जाते हैं तब तक स्टॉक में निवेशक एंट्री लेने का प्रयास ना करें, नहीं तो फिर से इसमें बहुत सारे लोग फंसते हुए दिखेंगे। मंडे के दिन, लास्ट मंडे जिसने ट्रेडिंग इसमें किया होगा, जिसने इसमें एंट्री लिया होगा और वो यहाँ पे लास्ट मंडे मंडे को ट्रेडिंग हुआ, लास्ट ट्यूसडे में शेयर को देखा होगा, सेल ही नहीं हो पा रहा है, ना ही कुछ हो पा रहा है, ट्रेडिंग बंद है, तो वो यहाँ पे फंस गया होगा। तो इसलिए ओपनिंग के बाद तुरंत से एंट्री लेने का प्रयास ना करें, थोड़ा रिसर्च कर ले, थोड़ा देख ले, इसके पास थोड़ा चेक करें, तब जाके एंट्री ले। देखिए शंकर शर्मा जी भी मिस मैनेजमेंट को लेकर बातें यहाँ पे कर रहे हैं। जब स्टॉक नौ रुपये के पास आ गया तब पहले से इसके ऊपर काफ़ी सारे एलिगेशन है। जब बड़े इन्वेस्टर्स पैसे लगाते हैं, एक परसेंट से ज़्यादा का होल्डिंग्स रखते हैं, तो इनका बातचीत मैनेजमेंट से भी देखने को मिलता ही है। लेकिन इनको अब जाके पता चल रहा है कि मैनेजमेंट यहाँ पे गड़बड़ कर रखा है। तो जब से सेबी ने एलिगेशन लगाया था तो इनका भी स्टेटमेंट कुछ और ही निकल कर आता था, पहले सेबी के खिलाफ ही आता था और अब कंपनी के खिलाफ यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। पहले कुछ और ही शंकर शर्मा जी का स्टेटमेंट रहता था, जहाँ तक मुझे याद है सेबी को ही कहता था कि सेबी मतलब बहुत सारी कंपनियों को छोड़कर bcg के पीछे पड़ा हुआ है, ऐसा मतलब शंकर शर्मा जी का भी स्टेटमेंट था, मैंने कभी कहीं पे देखा था और शेयर भी किया था। तो अब देखिए, अब मैनेजमेंट के खिलाफ एक्शन से भी शंकर शर्मा के द्वारा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो देखिए यहाँ पे जब रिसर्च सही टाइम में करना चाहिए और इतना ज़्यादा निवेशक फंसने के बाद इस तरह से अगर अपडेट स्टेटमेंट निकल कर आते हैं तो इसका नेगेटिव असर कहीं ना कहीं स्टॉक पे तो देखने को मिलेगा ही, क्योंकि हर किसी को पास्ट तो पता है नहीं क्या है, लेकिन रिसेंट में जो अपडेट है और करंट में अगर मार्केट ओपन होने के बाद bcg में एलसी लगता है तो इसके पीछे कहीं ना कहीं वजह इसका स्टेटमेंट भी देखने को मिल सकता है। तो आप समझ सकते हैं हर किसी का स्टेटमेंट का असर पड़ेगा अगर कोई बड़े इन्वेस्टर्स या बड़े लीडर्स या बड़े कंपनी के मैनेजमेंट का अपडेट स्टेटमेंट निकल कर आता है। तो अब जो है मंडे के दिन भी स्टॉक में एलसी लगने का पूरा चांस है, इसलिए इसमें जो निवेशक खरीदारी करने वाले हैं वो यहाँ पे चांस अभी ना ले, क्योंकि कंपनी ने रिजल्ट निकाल कर अभी तक नहीं दिए हैं और जब तक कि रिजल्ट्स नहीं आ जाते हैं तब तक निवेशक को इंतजार करना चाहिए। कंपनी के स्टैंडअलोन रिजल्ट्स हैं, आप देख सकते हो सितंबर के, लेकिन इंतजार किया जा रहा है standalone sorry consolidated result, standalone है, कंसोलिडेटेड का इंतजार किया जा रहा है। तो जब तक कि कंसोलिडेट नहीं आ जाते हैं तब तक यहाँ पे स्टॉक में कुछ खास आपको मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा और रिजल्ट देने के बाद ही इसमें ट्रेडिंग को शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.